सभी भाइयों को नमस्कार, सभी का स्वागत करते हैं जी आपके अपने चैनल yadav dairy farm पे। खाली बाल्टी दिखा दी गई है, मिल्किंग आज आपको दिखा रहे हैं। दूसरे ब्यांत की जोटी जिसमें हमने 17 लीटर दूध रेकमेंड किया था, आज आपको उसकी चुआई दिखा रहे हैं। जो भी भाई पहली बार वीडियो को देख पा रहे हैं, मैं कहूँगा चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि रेगुलर वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। जो भाई फेसबुक पेज पे देख पा रहे हैं वो पेज को भी लाइक करें ताकि रेगुलर वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आज की वीडियो लेके आ रहे हैं जी आपके अपने फार्म yadav dairy farm से, जो रेगुलर रूटीन से हमारा बिक्री का काम है और हम आप पशुपालकों को समय समय पे जो है पशुधन बिक्री का काम करते हैं। जो भाई परचेज करना चाहते हैं बाहर से, जो अदर स्टेट आके, उन तक हम अच्छा पशुधन पहुंचाने का प्रयास करते हैं अपनी वीडियोज़ के ज़रिए। तो नए पशुपालक जुड़े हैं, पहली बार वीडियो देख पा रहे हैं, उनको मैं अपना जो एड्रेस वगैरह है वो बताना चाहूँगा। गांव है हमारा खेड़ा थरू, डिस्ट्रिक्ट लगता है Jhajjar, Haryana से बिलोंग करते हैं। और आ, हमारा जो फार्म है रेवाड़ी, नारनौल, रोहतक और भिवानी से लगभग 50 से 55 किलोमीटर की दूरी पे है। बहुत सारी वीडियोज़ सोशल मीडिया पे रेगुलर आती रहती हैं, लेकिन हमारा प्रयास रहता है कि पशुपालकों को अकेला मिल्क नहीं, साथ में थोड़ी ब्यूटी वाले पशु भी हम दिखाएं। जितने भी पशुधन हमने अपनी वीडियोज़ में अब तक दिखाए हैं, काफ़ी ज़्यादा पसंद किया है। साफ़ सुथरा पशुधन आप पशुपालकों को समय समय पे देखने को मिला है। तो बिल्कुल छोटा सींग है जी, फुल साइज़ की जोटी है, फुल ब्यूटी की वो चाहे बात करें, छोटा हेड, छोटा सींग, लंबाई, ऊंचाई, ऑर्डर की क्वालिटी, थनों की क्वालिटी बहुत ही साफ़ सुथरी। अभी कुछ ही देर में जो मिल्किंग आपको दिखा के जो जो मिल्किंग है वो आपको दिखा दी जाएगी। जितना भी दूध जो पशुधन निकालेगा, लगभग चुआई के टाइम पे घर बहुत कम रुक पाते हैं क्योंकि वीडियोज़ का काम है वो रहता है, और साथ में अपने लिए पशु खरीदने या कोई किसान साथी आ जाता है किसी के काम, ऐसे ही चलता रहता है भागदौड़ जो जीवन की। लेकिन आज टाइम पे घर थे तो आपको मिल्किंग दिखा रहे हैं। और जो है रूटीन से दो तीन पशु, चार पशु रखते हैं जी। अभी जो पशु है साफ़ सुथरे, दो तीन दिन से अच्छा पशु सफाई का मिल नहीं रहा और रेट हैं भैंसों के वो काफ़ी मैं कहूँगा अच्छी साफ़ सुथरी भैंसों के कॉस्टली रेट है। वैसे तो सोशल मीडिया पे तो पशुपालक बोलते हैं कि सस्ते भाव में दे रहे हैं, किराया भी फ्री हो जाता है। उसका कारण ये है कि वो आपको भैंस लगभग खीस में दो दिन, चार दिन की ब्याई हुई भैंसें देते हैं और सभी कहते हैं कि ये बीस देगी, सत्रह देगी, अठारह देगी, बाईस देगी। लेकिन जब बाल्टी में निकाल के बेचने का टाइम आता है, उस टाइम तक पशुधन है वो पशुपालकों को बेच देते हैं। आज तक सोशल मीडिया पे जितनी भी वीडियोज़ आई हैं, बहुत सारे भाई हैं जो गारंटी साथ में लिखते हैं कि गारंटी के साथ जो है हम दूध की गारंटी ले रहे हैं। देखिए, मैं मेरे हिसाब से हम तीसरी पीढ़ी में व्यापार कर रहे हैं, दूध की कोई गारंटी नहीं होती जी। दूध देखिए अच्छी केयर पे है, केयर करेगा नहीं करेगा वो बाद की बात है, अगले पशुपालक पे वो पैसे दे के ले जाता है बाहर से, फिर दूध कम दे ज़्यादा दे उस चीज़ का कोई समाधान भी नहीं मिलता। तो मैं तो हर पशुपालक जो वीडियो में जुड़ा हुआ है उसको एक ही बात बार बार कहता हूँ कि आप तैयार दूध की भैंस लें, क्योंकि ये बीस बाईस पच्चीस वाली है ना, ये देती नहीं। अगर ये सारी इतने दूध वाली होती तो ये बच्चा देते ही गब्बन जेर लटकती हुई जो भैंसें बेचते हैं वो काम आप पशुपालकों को देखने को नहीं मिलता। बहुत सारे ऐसे हैं कि पाँच दिन की ब्याई हुई में चौदह पंद्रह तैयार है, ये बाईस देगी, कुछ पता नहीं जी पशुधन कहाँ पे चौदह पंद्रह से उठने वाली भैंस सोलह पे रुक जाए, पंद्रह पे रुक जाए। तो तैयार दूध देखने का काम यही है कि संतुष्टि होती है कि हाँ इस पशुधन में इतना दूध तैयार हमने देख के लिया है, क्योंकि जब शुरुआत में मैंने खुद सेल परचेज का काम अकेले ने जब संभाला था तो ये दिक्कतें काफ़ी ज़्यादा आई थी कि आ, मान के दूध ले लेते थे कि बीस देगी, लेकिन मुश्किल से महीने में दो तीन पशु बीस लीटर वाले निकल पाते हैं, नहीं तो निकलते ही नहीं। तो अच्छा पशु आप चाहे दस दिन घूम के लें, देख के लें, लेकिन तैयार दूध का पशु लेने की कोशिश करें। जो कैपेसिटी या उम्मीद है उस दूध को ना माने, क्योंकि दूध तो वही है जो जो बाल्टी में निकल के आप पशुपालकों के सामने आ रहा है। तो बीच में वीडियोज़ कम आई थी, काफ़ी किसान साथी जो वीडियोज़ के ज़रिए जुड़े हुए हैं, फ़ोन भी कर रहे थे, तो वीडियो बीच में कम डाल पाए थे, क्योंकि अपने फार्म पे जो करिश्मा भैंस है दूसरे ब्यात की, उसकी मिल्किंग के लिए जी लगभग 20-25 दिन भैंस को अच्छी तरह से समझा, क्योंकि हमने जिस किसान पशुपालक से गांव से ख़रीदी थी उस भाई को ये भी पता नहीं था भैंस भाई ए, क्या डाइट मानती है। रूटीन में जैसे गेहूं बाजरे का दलिया डाल के दूध चुवाई करने वाला था, अपने यहाँ पे आई भैंस का पता लगा, भैंस ने तेल घी औटी किस चीज़ को मानती है, धीरे धीरे पढ़ाई हुई भैंस की। और देखिए जी बीस से ऊपर की भैंसें हैं वो तो जब पशु और मालिक का दिमाग दोनों का बराबर चलेगा कि मालिक भी समझे कि पशु क्या चाहता है और पशु को जो मालिक समझ गया वही भैंस दूध निकालेगी।
लेकिन आजकल सोशल मीडिया पे वीडियोज़ लाइव बहुत चल रही हैं, ट्रेंड आ गया 25, 26, 28, 30 किलो का। लेकिन एक चीज़ मैं आप पशुपालकों को आज बता देना चाहता हूँ जी, झज्जर डिस्ट्रिक्ट की सबसे ज़्यादा दूध देने वाली लाइव मिल्किंग में जो अपनी करिश्मा भैंस बनी, साफ़ सुथरा दूध हमने कांटा कांटा सेट नहीं किसी तरह का, बट्टे चेक करवा के अच्छी तरह से, वो चाहे नमक की थैली रख के भी दिखाई थी जी, बिल्कुल संतुष्टि वाला दूध है। और आज तक फील्ड से कोई भी भाई ये कहने वाला नहीं मिला है कि दूध में, क्योंकि देखिए दूध और पूत है वो किस्मत से मिलते हैं, और जो भाई दूध में फ़र्क करता है, चाहे वो कांटे में करे, चाहे वो मिल्किंग में भाई और ट्रीटमेंट वाला दूध निकाले, उससे किसान पशुपालकों का कोई भला नहीं हो सकता। कुछ भाई कमेंट के ज़रिए कहते रहते हैं कि नेचुरल दूध क्या होता है। मैं आज बताता हूँ जी, नेचुरल दूध ये होता है, अपनी भैंस ने 28 किलो छियासठ ग्राम दूध लाइव मिल्किंग में दिखाया, और पहले जो भैंस अपनी चल रही थी उनतीस, साढ़े उनतीस ऐसे चल रही थी दूध। लाइव मिल्किंग की जब पोस्ट डालते हैं ना, जो भाई मिल्किंग करवाते हैं उनको पता है कि पोस्ट डालते ही भैंस है ना वो घटनी स्टार्ट हो जाती है, क्योंकि मालिक की अपेक्षाएं बढ़ जाती हैं, सेवा बढ़ा देता है, और सेवा बढ़ाने में कोई चीज़ ऐसी दी जाती है एक्स्ट्रा। जैसे हमने बीच के टाइम में खाली होने के बाद चौदह किलो सात सौ कुछ ग्राम जब हुआ, हमने भी अपेक्षा बढ़ाई, हमने भैंस को घी दे दिया कि अगले टाइम उठ के आएगी, लेकिन घी देने से भैंस 200 ग्राम घी देने से भैंस बीच के टाइम में डाउन आ गई थी। तो 28 किलो छियासठ ग्राम दूध तब हुआ था। और नेचुरल का सही अर्थ ही है जी, आज भी कोई भाई आके उस भैंस की मिल्किंग अगर करना चाहे, 27 किलो दूध पे आज रेगुलर चल रही है, बिल्कुल रूटीन का दूध है। ये नहीं कि पशुपालकों को 30 दिखा दिया और बाद में पंद्रह दिन बाद जाएं तो वहाँ पे 20, 19, 18 मिले, वो धोखाधड़ी का काम नहीं है ना। अपने को ये कि भैंस बेचनी है नहीं बेचनी, कोई भी इनवाइट करते हैं जी, कोई आके देखना चाहे, कहीं बांध के चोना चाहे, कहीं लेके जाके चोना चाहे, अपनी संतुष्टि कर सकता है। गांव में जिस किसान से खरीदी थी 22 किलो दूध दूसरे ब्यांत में, पहले ब्यांत में दो दांत में निकाला था, और अभी छः दांत कंप्लीट है, और अभी आज 27 किलो दूध तैयार है। गांव की कटड़ी है, गांव में ही तैयार हुई है। इसीलिए बार बार जो वीडियोज़ में देखने को मिलता है, झज्जर की भैंसें अच्छे दूध की भैंसें रही हैं। मैं खुद ये चीज़ नहीं बोल पा रहा था क्योंकि देखिए सभी भाई जो वीडियो बनवाते हैं उसमें ये होता है कि अपने डिस्ट्रिक्ट की मशहूरी कर रहा है, लेकिन आज अपने किले पे खड़ी है जी करिश्मा। कोई भी भाई कभी भी आके विजिट करे, छब्बीस सत्ताईस छब्बीस सत्ताईस रूटीन का दूध है। और इन भैंसों के जो बच्चे हैं, अपने को तो इससे बच्चे लेने हैं, और जो कटड़ा है इसका, उसको भी हम ये नहीं कहते कि सेल नहीं करेंगे, कोशिश करेंगे कि चाहे गांव की पंचायत में रखें ताकि गांव में अच्छी कटड़ियाँ कटड़े पैदा हों। इसकी जो मदर है वो भी 25 किलो दूध की थी अपनी भैंस की। इसकी सगी बहन है वो भी चौबीस साढ़े चौबीस किलो दूसरे ब्यांत में निकाला है और तीसरे ब्यांत में बीमार हो गई थी। अभी आगे जब बच्चा देगी तब देखते हैं कितना निकालेगी। और इसने इतना अच्छा दूध निकाला, उम्मीद करेंगे कि आगे कुछ नया देखने को मिलेगा। बाकी आपा मेहनत कर सकते हैं जी, और जितनी बार भी दिखाएंगे जी आपा तो तैयार हैं। जो भाई बोलते हैं कि दूध ऐसे वैसे जो हो जाता है, आपा तो तैयार हैं जी, किसी भी तरीके से आके अपनी आज भी संतुष्टि कर लें। साफ़ सुथरा दूध दिखाएंगे और पशुपालकों को चाहे वो कटड़ा आगे किसी पंचायत को या किसी सीमन स्टेशन वाले भाई को, किसी को भी देंगे जी। दूध की संतुष्टि आज भी बोल रहे हैं आके आप कर सकते हैं। इस भैंस में हमने सत्रह दूध रेकमेंड किया था और भैंस धीरे धीरे दो दिन दाना कम लिया था, अभी सेट होती जा रही है। आपके सामने जो दूध दिखा रहे हैं माप के दिखा देंगे, क्योंकि देखिए बिक्री वाली भैंसें हैं जी, दो चार दिन रुक पाती हैं, उनमें इतनी देख रेख नहीं हो पाती। आते ही बिक जाएं, पाँच सात हज़ार रुपये जो कमाने हैं वो अपने मिल जाएं। आपा इसी काम तक सीमित हैं। और जो है बहुत जल्द काफ़ी भाइयों के फ़ोन आए थे जी, सोशल मीडिया पे करिश्मा की वीडियो भी शेयर करेंगे। और भी जितने सोशल मीडिया वाले भाई हैं, कोई भी जी जो करिश्मा भैंस की वीडियो अगर बनाना चाहता है या दिखाना चाहता है अपने चैनल पे, सभी को इनवाइट है जी। कोई भी आके कभी भी वीडियो बना सकता है किसी भी टाइम। ये नहीं कि लोगों की तरह तीन घंटे का दूध रोक के बनवाएंगे, जब भी दिखाएंगे साफ़ सुथरी बिल्कुल रूटीन का दूध आके चाहे आप खाली भी करवा सकते हैं। तो जो है बहुत जल्द कोशिश है कि फिर से दूध दिखाएंगे, क्योंकि प्रयास ये है कि सुबह बांध के शाम तक मान लो टाइम पे अच्छी तरह केयर भी नहीं कर पा रहे, तब सत्ताईस किलो दूध पे चल रही है। तो हर महीने दूध दिखाने का प्रयास है जी। तो ये अपनी दूसरे ब्यांत वाली जो झोटी है इसकी मिल्किंग आपको माप के दिखाई। अगर सेल होती है तो सेल करेंगे, नहीं अगर अच्छे पैसे मिले तो अगली मिल्किंग में परमात्मा ने चाही तो बीस लीटर दूध करेगी, क्योंकि सेट होती जा रही है। और जब उठ के आई है तभी हमने ये विचार किया कि एक बार अब दिखा देते हैं, एक बार फिर दिखा देंगे। और सत्रह किलो दूध है, लीटर में अठारह लीटर हो रहा है, इतना ही डिफरेंस है जी। कुछ बच्चे ने ले लिया होगा नौ लीटर दूध आप भाइयों को दिखाया, जैसा दूध है वैसा भाव है। सभी भाई जुड़े, सभी का धन्यवाद।